राजस्थान के रजवाड़ों ने ipl का आगाज तो काफी तगड़ा किया था भाई। कप्तान कौन थे? शेन वार्न, फिरकी के जादूगर। उनके कप्तानी में सबको उन्होंने आश्चर्य में डाल दिया था जब पहला ipl ट्रॉफी जीत के गई थी कौन? Rajasthan Royals. लेकिन उसके बाद जैसे लगा ना खिताबों का सूखा पड़ गया। उनकी ट्रॉफी एक ही, मतलब ट्रॉफी का जो कैबिनेट है एक ही ट्रॉफी से भरा रह गया। उसके बाद उनको ट्रॉफी मिला ही नहीं। तो क्या कर सकते थे? कर यही सकते थे कि जो ipl का ऑक्शन हुआ हो उसमें अपने कमियों को दूर कर सकते थे और उसके बाद एक ऐसी टीम बना सकते थे जिसके दम पे उस ipl ट्रॉफी के सूखे को इस बार वो खत्म कर दें। नमस्कार, मैं हूं आपका फेवरेट सिद्धांत त्रिपाठी और हम बात करने वाले हैं इस मैच में Rajasthan Royals के ऑक्शन एनालिसिस की। बेसिकली हम बात करेंगे क्या उनकी टीम ऐसी बन पाई है जिससे वो अपने ट्रॉफी का सूखा इस बार खत्म कर दें या फिर फर्स्ट सीजन के बाद से उनकी ट्रॉफी जीतने की तमन्ना तमन्ना ही रह जाएगी। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा इनका स्क्वाड क्या था और फिर हम देखेंगे ऑक्शन में इन्होंने कैसा किया। तो देखिए, ऑक्शन जब पहले इनका जो स्क्वाड था वो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, लेकिन उससे पहले मैं इनकी कमियां थोड़ा सा आपको बता ही देता हूं क्योंकि इन्होंने एक अच्छा ट्रेड किया था। क्या इनकी कमी? देखिए, मिडिल ऑर्डर कभी था ही नहीं। मिडिल ऑर्डर में इनका परफॉर्मेंस हमेशा ही अच्छा रहा था। तो इन्होंने क्या किया, देवदत्त पार्टिकल को ट्रेड कर दिया। लास्ट सीजन बहुत अच्छा गया भी नहीं था पार्टिकल का, ठीक है। और उसके जगह किसको लाया इन्होंने? आवेश खान को। और उनकी बड़ी जरूरत थी, क्यों? क्योंकि इनके पास इंडियन पेस गेंदबाज में अच्छा, बहुत ज्यादा अच्छा गेंदबाज था नहीं। तो एक अनुभवी गेंदबाज को लाना था इनको जो भाई भारतीय टीम से भी खेल रहा हो। तो वहां पे एक बार कह सकते हैं ना कि इन्होंने तीर बिल्कुल निशाने पे छोड़ा था। देवदत्त पार्टिकल को हटाया और किसको ले लिया? ले लिया इन्होंने आवेश खान को। तो एक कमी इन्होंने पहले ही पूरी कर दी। भाई काफी चालाक हैं राजस्थान वाले, ठीक है। और ये है इनका स्क्वाड ipl auction से पहले। लेकिन इनके लिए दो टेंशन की बात थी। क्या टेंशन की बात थी वो भी मैं आपको बता देता हूं। इनका अगर प्लेइंग 11 भी देखेंगे ना, कमी लास्ट सीजन का देखिएगा, ज्यादा कमी इनके स्क्वाड में नहीं था। एक तो वो पेस बॉलर वाला था, वो इन्होंने पहले ही पूरा कर दिया। अब इनके पास दो दिक्कत आ गई थी। क्या? कि इनके लास्ट दो सीजन्स के जो बहुत ही बेहतरीन प्लेयर रहे हैं, फिनिशर भी कह सकते हैं, कौन? सिमरन हेतमायर। उनका नाम मैं खोज रहा हूं यार, दिख नहीं रहे, हाँ इधर है, काफी नीचे थे। तो सिमरन हेतमायर, इनका फॉर्म एकाएक बहुत ही खराब हो चुका है। वेस्ट इंडीज ने अभी जो लास्ट सीरीज है भाई, दो मैचों के बाद इनको हटा दिया स्क्वाड से ही। अब आप सोचिए इससे बड़ा क्या बदनामी हो सकता है किसी प्लेयर का, या कॉन्फिडेंस पे क्या हिट हो सकता है कि इनके जैसा बल्लेबाज को वेस्ट इंडीज ने ड्रॉप कर दिया। भाई वेस्ट इंडीज की टीम में इनको स्थान नहीं मिल पा रहा है, मतलब इनका कॉन्फिडेंस काफी डाउन चल रहा है। तो ये एक बड़ी मुसीबत है कि भाई अब इनका कॉन्फिडेंस डाउन चल रहा है, तो हमें एक ऐसा प्लेयर चाहिए जो इनका रिप्लेसमेंट हो सके। तो एक कमी यहां पे इनकी ये थी, ठीक है। दूसरी, कौन है? Riyan Parag, wonder boy. Wonder boy इसलिए कि भाई वो डोमेस्टिक में ऐसा खेलते हैं जैसा लगता है इंडियन cricket हिस्ट्री में ऐसा प्लेयर ही नहीं आया है। रन भी बनाते हैं, विकेट भी लेते हैं और उसके अलावा फील्डिंग भी तगड़ी करते हैं। लेकिन ipl में आते ही जैसे लगता है कि उनको सांप सूंघ जाता है। तो भाई इनका भी बैकअप इन्हें चाहिए कि अगर नहीं चले तो फिर क्या होगा, फिनिशर एक चाहिए और। तो बेसिकली इन दो डिपार्टमेंट पे इनको फोकस करना था। तो देखते हैं क्या वो फोकस कर पाए हैं। ओपनिंग इनका काफी सेटल्ड है, स्पिन अटैक में कोई सानी ही नहीं है, फिनिशर इनके पास ठीक ही ठाक थे, लेकिन फिर भी रियान पराग का एक इनको चाहिए था रिप्लेसमेंट। रिप्लेसमेंट मतलब कि जब ना चले तो, क्योंकि अभी जैसा परफॉर्मेंस है मुझे नहीं लगता ड्रॉप करने वाले हैं। और सिमरन हेतमायर का बैकअप चाहिए था इन्हें। तो बेसिकली यही इनकी कमियां थी। तो हमें देखना है क्या उसको इन्होंने दूर किया है। तो ऑक्शन से पहले इनकी क्या रिक्वायरमेंट थी। पहला, backup of out of form Shimron Hetmyer, Hetmyer का बैकअप चाहिए था। दूसरा, इंडियन या ओवरसीज में कोई एक फिनिशर मिल जाए, ठीक। तो ये दो इनकी कमियां थी। तीसरा, एक अच्छा इंडियन पेसर, लेकिन वो ये ले चुके थे आवेश खान के रूप में, ठीक है, क्योंकि प्रसिद्ध कृष्णा की पिटाई हो जाती थी, तो ये काम इन्होंने पहले ही कर लिया था, तो इसको हम हटा देते हैं, ये कोई मुद्दा नहीं है। तो ये बेसिकली दो मुद्दे हैं और देखते हैं क्या इन्होंने ऑक्शन में उसको कवर किया। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं किन प्लेयर्स को इन्होंने बाई किया। तो जिन प्लेयर्स को इन्होंने खरीदा हुआ है इस ऑक्शन में, तो अब आपको जैसा मैंने समझाया आपको पूरी प्लानिंग समझ में आ गई होगी कि तीर निशाने पे लगा है कि नहीं लगा है। तो इन्होंने खरीदा किसको? रोमन पावेल को, जो कि अभी बेहतरीन हिटिंग कर रहे हैं और खासकर बैटिंग विकेट पे तो कत्लेआम मचा देते हैं। तो इनको लेने से दो काम हो जाता है, एक तो फिनिशर भी रहेंगे, प्लस हेतमायर नहीं चले तो फिर लोअर मिडिल ऑर्डर पे उतना जोर नहीं आएगा, तो रोमन पावेल को ले लिया। दूसरा, एक तगड़े हिटर को लिए हैं जिन्होंने इस बार फिनिशिंग बड़ा तगड़ा किया है, शुभम दुबे, 5.8 CR में। इनका नाम जल्दी लोगों ने नहीं सुना है, सैयद मुश्ताक जो जो कवर किए होंगे उनको पता है, लेकिन बाकी सबको नहीं पता होगा, ठीक है। तो इन्होंने शुभम दुबे को ले लिया, ठीक। तो ओवरसीज फिनिशर और इंडियन फिनिशर दोनों काम हो गए। रोमन पावेल से इनको एक बैकअप भी मिल गया हेतमायर का, क्योंकि हेतमायर की पोजीशन पे भी ये खेल सकते हैं। उसके अलावा इन्होंने एक और दिमाग लगाया, क्या लिया? टॉम कोहलर कैडमोर, इनको भी लेके आए। अब भाई यहां पे काफी तगड़ा दिमाग लग गया कि इनके पास रोमन पावेल हैं, शुभम दुबे को ले लिया और टॉम कोहलर कैडमोर को इसलिए लाया कि बाई चांस बटलर अनफिट होते हैं तो ओपन भी करवा लिया जाए और बटलर को छोड़ दीजिए, बटलर जल्दी अनफिट होते नहीं है। दूसरा, ये ना हेतमायर के जगह खेलते हुए भी दिखाई दे सकते हैं, क्यों? क्योंकि हेतमायर का फॉर्म खराब चल रहा है, तो अगर वो नहीं चले तो ये आ सकते हैं, ये नंबर 1 से लेकर नंबर 5 तक कहीं भी बैटिंग कर लेते हैं। फिर आबिद मुश्ताक है, ये तो थोड़ा सा स्पिन में वेरिएशन के लिए लाए थे, खेलेंगे नहीं। और दूसरा एन बर्गर है, इनको इसलिए बेसिकली लाया गया है, क्यों लाया गया है कि ट्रेंट बोल्ट को कभी आराम देना हो तो एक और लेफ्ट आर्म पेसर इनके पास रहे, ठीक है। तो कुल मिला के इनके ऑक्शन का जो स्ट्रेटजी था ना, पूरी तरह से मुझे लगता है कि एनालिसिस वाला था और पूरी तरह से तीर निशाने पे लगा है। क्यों? इनका जो जो कमियां था उसको इन्होंने दूर किया, प्लस बैकअप भी लेके आ गए, हेतमायर का बैकअप आ गए टॉम कोहलर कैडमोर के रूप में, नहीं है तो पावेल है ही, पावेल को तो हर मैच खेलना है।
शुभम दुबे को ला दिए क्योंकि रियान पराग नहीं क्लिक कर रहे थे, इनको फिनिशर एक तगड़ा चाहिए था, तो अभी डोमेस्टिक में काफी अच्छा किया हुआ है तो इनको भी ला दिए, और प्लस एन बर्गर के रूप में एक बैकअप है ट्रेंट बोल्ट का भी। तो मतलब इन्होंने ऑक्शन में पूरा का पूरा जो भी इनकी कमियां थी उसको कवर किया हुआ है और अच्छे प्लेयर्स से कवर किया हुआ है। ये भी नहीं बोल सकते बहुत खराब प्लेयर है, हाँ थोड़ा सा बोल सकते हैं रॉमन पॉल में कंसिस्टेंसी नहीं है, कैडमोर में भी कंसिस्टेंसी नहीं है, वो वहीं शुभम दुबे अभी हाफ बेक्ड प्रोडक्ट है, मतलब ज्यादा इनको एक्सपीरियंस नहीं है, तो यहीं पे आप थोड़ा सा इनका नंबर कट कर सकते हैं, नहीं तो जो कमियां थी उसको बेसिकली इन्होंने पूरा किया है। मतलब राजस्थानी राजवाड़ों का दाव काफी सही निशाने पे लगा है। अब बात करते हैं भाई, कई लोगों का ये है कि शुभम दुबे है कौन, तो इनका मैं आपको सैयद मुश्ताक का प्रदर्शन दिखा देता हूं। बहुत ही तगड़ी हिटिंग किया था और फिनिशिंग स्किल इनकी काफी अच्छी है। सैयद मुश्ताक में इन्होंने क्या किया, 7 मुकाबलों में 221 रन बनाए, एवरेज देखिएगा 73.66 का। भाई उस पोजीशन पे आके 74 का एवरेज रखना बहुत ही मतलब काबिले तारीफ वाली बात है। उसके अलावा स्ट्राइक रेट 187.28 का। अब फिर मैं आपको बता दूं, बहुत लोग रियान पराग को काफी गाली वाली देते हैं, तो गाली मत दिया कीजिए यार, बंदे का परफॉर्मेंस देखा कीजिए, क्यों टीम इनको बैक करती है मैं बताता हूं। भाई ये सुपर ह्यूमन है डोमेस्टिक cricket के, रन भी बनाते हैं, विकेट भी लेते हैं, फील्डिंग भी लेते हैं। वो अलग बात है लगता है ipl में थोड़ा दर्शकों के प्रेशर में आ जाते हैं, नहीं तो एक न एक दिन ये बंदा काफी बड़ा नाम करने वाला है। अभी उम्र ही कितनी हुई है, 10 मुकाबलों में 510 रन बनाए, 85 का एवरेज, 183 का स्ट्राइक रेट। और आपको मालूम है सैयद मुश्ताक का टॉप रन स्कोरर कौन है? रियान पराग है भाई, आसाम के टीम से आके ये टॉप रन स्कोरर है। विकेट भी लिया है 10 मैचों में 37 ओवर 11 विकेट। और फील्डिंग तो आप देखते ही होंगे, अजीबोगरीब बॉलिंग स्टाइल है, सब कुछ है, लेकिन ये उस बंदे में दम है, तो बैक कर रही है राजस्थान तो भाई उसके पीछे रीजन है। तो ये मैंने उन लोग के लिए बताया जो इनको बहुत ज्यादा ट्रॉल करते हैं। अब बात करते हैं कि भाई अब इनकी प्रोबेबल 11 क्या बन रही है, क्या प्लेइंग 11 होगी। अगर प्लेइंग 11 सेटल दिखाई दे रही है तो भाई ऑक्शन में लिया गया फैसला सब सही है, अगर कोई भी डिपार्टमेंट छूट गया तो फिर ऑक्शन बहुत अच्छा नहीं गया। तो यहां से भी हम चेक कर लेते हैं। तो इनका जो प्रोबेबल 11 होना चाहिए एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में, वो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। बेसिकली ओपन करते हुए दिखाई देंगे जॉस बटलर और यशस्वी जायसवाल, संजू सैमसन 1 डाउन, हेटमायर को इनको ऊपर भेजना पड़ेगा नंबर 4 पे, नहीं चले तो टॉम कोहलर कैडमोर है इनके पास। फिर रियान पराग मोस्ट प्रॉब्ली थोड़ा ऊपर आएंगे, रोमन पावेल हैं, रविचंद्रन अश्विन है, ट्रेंट बोल्ट हैं, चहल हैं, प्रसिद्ध कृष्णा, संदीप शर्मा और कुलदीप सेन, इसमें से कोई एक खेलता हुआ दिखाई देगा, और आवेश खान है। तो 5 मेन बॉलर्स के साथ जाएंगे। इंपैक्ट प्लेयर में कौन आ जाएगा? शुभम दुबे आ जाएंगे, ठीक है। तो एक बल्लेबाज ये यहां से बढ़ा लेंगे, कभी कभी ध्रुव जुरेल भी आ सकते हैं, लास्ट सीजन काफी प्रभावित किया था उन्होंने। तो कुल मिला के इनकी टीम अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा आप देखते हैं स्पिन अटैक, तो स्पिन अटैक में तो कोई सानी ही नहीं है भाई। युजवेंद्र चहल, रविचंद्रन अश्विन, एक रन रोकता है, दूसरा विकेट निकालता है, अब इससे ज्यादा क्या लेंगे यार। तो मतलब स्पिन अटैक काफी तगड़ा है। उसके अलावा बैटिंग शुरुआत देखते हैं, टॉप 3 बटलर, यशस्वी जायसवाल, संजू सैमसन, तीनों तगड़े हिटर, तीनों अपने आप में मैच विनर। लास्ट सीजन के one of the top run scorer में यशस्वी हैं, बटलर हैं, सैमसन भी अच्छा करते हैं, मतलब ये टॉप 3 तो काफी तगड़ा है। उसके बाद देखिए हेटमायर और रोमन पावेल। हेटमायर का फॉर्म भले ही इधर गड़बड़ है, लेकिन ipl में लास्ट 2 सीजन में वो कत्लेआम मचा रहे हैं, तो मतलब यहाँ पे भी टीम सेटल्ड है। पावेल कभी भी अच्छा खासा अंधाधुन हिटिंग कर सकते हैं। रियान पराग डोमेस्टिक cricket के सबसे बड़े नामों में से एक, तो मतलब टीम की कमी क्या है भाई, टॉप से लेके यहां तक टीम काफी अच्छी है। फिर पेस गेंदबाजी में इनके पास ट्रेंट बोल्ट है, आवेश खान, और मतलब इंडियन पेस अटैक थोड़ा कमजोर है, लेकिन फिर भी उसमें नामी प्लेयर हैं जो इंडिया से खेल सके हैं, प्रसिद्ध कृष्णा, आवेश खान। तो मतलब ये टीम पूरी तरह से सेटल दिखाई दे रही है। थोड़ा सा बस पेस अटैक में बोल सकते हैं उतना दम नहीं है, खासकर प्रसिद्ध कृष्णा और आवेश खान में, लेकिन फिर भी अगर आप बाकी टीमों से कंपेयर करें ना तो एक ट्रेंट बोल्ट है इनके पास और डोमेस्टिक पेसर में भी थोड़े बड़े नाम है, तो कुल मिला के उस कमी को हम दरनिकार कर सकते हैं। तो ओवरऑल ये टीम काफी सेटल दिखाई दे रही है और अगर हेटमायर और पराग फॉर्म में रहते हैं तो फिर यकीनन ये टीम टॉप 4 में तो पक्का जाएगी, उसके ऊपर भी जा सकती है। मतलब ऑक्शन में राजस्थान के रजवाड़ों ने दिखा दिया है दम, अब उसको ऑन फील्ड परफॉर्मेंस में कन्वर्ट करने की जरूरत है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं फ्लोटर्स कौन कौन रहेंगे जो बीच बीच में मैचेस खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। ध्रुव जुरेल, जाम्पा कभी कभार टर्निंग ट्रैक हुआ तो, एन बर्गर जब बोल्ट नहीं खेले तो, टॉम कोहलर कैडमोर अगर हेटमायर का फॉर्म अच्छा नहीं रहा तो, ये फ्लोटर्स रहेंगे। बाकी अब बात कर लेते हैं नंबर कितना देंगे ऑक्शन रेटिंग की, तो थोड़ा सा मैं बोल सकता हूं बस कि वो क्वालिटी उन लोग की ज़्यादा अच्छी हो सकती थी, लेकिन ऑक्शन बहुत अच्छा गया। तो 10 में से मैं दे रहा हूं 9 नंबर। आप भी कमेंट करके बताइएगा कि राजस्थान में इस बार कितना दम है और आप कितना रेटिंग पॉइंट देना चाहते हैं इनको। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। भाई आप लोग का प्यार ही है जिससे हम इतना मेहनत करते हैं और आपके सामने अच्छा अच्छा एनालिसिस वाला वीडियो लेके आते हैं। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है और उसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का भी आइकन जरूर प्रेस कर देना है। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। आप सभी लोगों को धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में। Tata, bye bye.